ये कहानी है एक ऐसे जिन की जो लोगों की आत्माय लेकर उनकी इक्षा को पूरी करता था तो क्या ही ये पूरी स्टोरी चलिए जानते हैं मूवी की शुरुवात में हमें 1000 साल पहले का समय दिखाये जाता है जहां परसिया के राजा से जिन उनकी दूसरी इक्षा के बारे में पूशता है राजा कहता है कि उसे ऐसा तमासा देखना है जिसे देखकर पूरी दुनिया हैरान हो जाए तब जिन उसे कहता है ठीक है तथास तू अब जिन के इतना कहते ही पूरे परशिया में एक अजीब सी बिमारी फैल जाती है और लोग पत्थर में बदलने लगते हैं चारो तरफ तबाही का मंजर फैल जाता है इसके बाद जिन राजा से उसकी तीसरी इक्षा पूछता है राजा अपने देश की हालत देखकर तीसरी इक्षा मांगने ही वाला था कि तब ही एक जादूगर राजा को उसकी आखरी इक्षा मांगने से रोग देता है राजा को बताता है कि अगर ये जिन आपकी तीन इक्षा पूरी करता है तो प्रित्वे और नर्क के बीच का दर्वाजा खुल जाएगा जिससे हमारी दुनिया तबाह होकर एक नई दुनिया में बदल जाएगी जिन मैजीशियन की बाते सुनकर बौकला जाता है और अपना जादू चलाने की कोशिश करता है लेकिन उसके ऐसा करने से पहले ही वो जादूगर उसे एक लाल पत्थर में कैद कर देता है अब इसके बाद मूवी शिफ्ट होकर प्रिजन टाइम में आती है जहां डॉक साइट पर एक आदमी मिस्टर विल एक प्राचीन मूर्ती के इं वो बॉक सीधा एक आदमी पर गिर जाता है जिससे आदमी की वहीं पर मौत हो जाती है और बॉक्स के अंदर रखी मूर्ती भी तूट जाती है उस तूटी हुई मूर्ती को देखकर मिस्टर विल बहुत दुकी होते हैं लेकिन हमें दिखाया जाता है कि उस मूर्ती के एक तूटे हिस्से के अंदर एक लाल पत्थर था जिसे वहां का एक वरकर चुरा लेता है अब वो वरकर उस पत्थर को एक आदमी को बेज देता है वो आदमी उस पत्थर को लेकर निक के पास जाता है जो की प्राचीन चीजों की निलामी करता था निक उस पत्थर को देखता है और कहता है कि इस पत्थर की कीमत मेरी दोस्त एलेक्स बताएगी वो आदमी निक के पास ही उस पत्थर को छोड़ कर चरा जाता है अब सीन शिफ्ट होकर एलेक्स की तरफ जाता है जो कि अपने दोस्त जॉस के साथ लॉन टैनिस खेल रही थी खेल खتم होने के बाद एलेक्स सीधा निक के ऑफिस जाती है और पत्थर को देख कर कहती है कि ये बेश कीमती है वो थोड़ा और रिसरच करना चाहती थी इसलिए वो निक को बाहर जाने के लिए बोलती है निक के जाने के बाद वो फेसे जात शूरू कर देती है वो उसे चमकाने के लिए उस पर अपने मुह से भाब देती है तब उसमें से एक आवाज आती है कि तुमने मुझे आजाद कर दिया एलेक्स उस पत्थर को तुरंट माइक्रोसकोप से चेक करती है लेकिन उसे उसमें कुछ अजीब नजर आता है जिसके बाद वो तुरंट उस पत्थर को लेकर अपने दोस्ट जॉस के पास जाती है जॉस बिजी था इसलिए उस पत्थर को थोड़ी दिर बाद चेक करने के लिए बोलता है एलेक्स जॉस के पास उस पत्थर देकर चली जाती है अपना काम फिनिश करके जॉस उस पत्थर पर लेजर टेस्टिंग करता है टेस्टिंग में उसे पत्थर में कुछ अजीब सा नजर आता है और अचानक से मशीन भी काम करना बंद कर देती है जिसके चलते वहां एक बहुत बड़ा धमाका होता है इस धमाके से पत्थर भी तूट जाता है और जॉस भी काफी जादा जखमी हो जाता है जॉस दर्द से चिलाने लगता है तब ही वहां एक अजीब सा क्रेचर आकर उसे पूछता है कि क्या तुम्हें ये दर्द बरदास्ट नहीं हो रा जॉस कहता है नहीं फिर वो जीव उसे कहता है कि मैं तुम्हारी परेशानी दूर कर सकता हूँ अगर तुम बोलो कि काश मेरा ये दर्द खत्म हो जाए जॉस वेशा ही करता है तब वो क्रेचर कहता है कि ठीक है तुम्हारी वेश पूरी हुई और तभी जॉस की मौत हो जाती है इसके बाद वो क्रेचर इवॉल्फ होकर इंसान जैसा सरीर पा लेता है लेकिन अभी भी उसका फेस काफी जादा डरावना दिख रहा था वो पत्थर के टुकडो को उठा कर वहां से चला जाता है ये कोई और नहीं वही जिन था जो कि उस पत्थर से आजाद हो गया था इधर जब एलेक्स जॉस की लैव में जाती है तब उसे जॉस की मौत की ख़वर मिलती है जिसे सुनते ही वो काफी जादा तूट जाती है दूसरी तरफ हमें एक सूपर मारकेट डिखती है जिसके बाहर एक भिकारी भीक मांग रहा था उसे देखकर उस सूपर मारकेट का मैनेजर उसे वहां से भगा देता है भिकारी गुस्से में उसे गालियां देता हुआ बाहर एक गली में आ जाता है इसी गली में उसे जिन मिलता है जो कि वहीं गली में बैठा हुआ उसकी बाते सुन रहा था जिन उससे आकर पूछता है कि क्या तुम उस मैनेजर की मौत के बदले मुझे अपनी आत्मा दे सकते हो बिकारी उसे पागा समझ कर हा कर देता है अब जिन उस बिकारी से पूछता है कि तुम्हें उस मैनेजर को कैसी मौत देनी है बिकारी गुसे में बोलता है कि वो तड़ब तड़ब कर मरे जिन कहता है तुम्हारी विश पूरी हुई और तभी मार्केट के अंदर मैनेजर को कुछ होने लगता है वो वहीं तड़ब तड़ब कर मर जाता है अब मैनेजर की हालत देखकर विकारी जिन से ड़़गने लगता है इधर एलेक्स अपनी बेहन से बाते कर रही होती है वो उसे बताती है कि अभी भी उसे यही लगता है कि जोश को उस लाल पत्थर ने मार डाला तब उसकी बहन कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये सिर्फ तुम्हारा वहम है अब अगले दिन एलेक्स उसी पत्थर की जानकारी पाने के लिए डॉक साइट जाती है और उसी वरकर से मिलती है जिसने वो पत्थर चुराया था वो एलेक्स को बताता है कि उसे पत्थर एक मूर्ती से मिला था जो कि ट्रांस्पोर्टेशन के समय एक हाथसे के चलते गिर कर तूट गई थी वो उसे मूर्ती के ओनर मिस्टर विल के बारे में भी बताता है जिसके बाद एलेक्स सीधा मिस्टर विल के पास जाती है जहां Will उसे एक कमरे में बहुत सी मूर्थिया दिखाता है और कहता है कि है सबी मूर्थियां बहुत ही प्राचीन है वो उसे उस जगा को भी दिखाता है जहां वो अपनी तूटी हुई मूर्थी को रखना चाहता था वो एलेक्स को अपनी पार्टी का भी इंविटेशन देता है जो कि कुछ दिनों बाद होने वाली थी अब सीन शिफ्ट होकर जिन पर जाता है जो कि एक मेडिकल कॉलेज के मुर्दा घर में जा रहा होता है वहाँ वो एक लास की चमड़ी उधेरने लगता है जिसे वहीं का एक स्टुडेंट देख लेता है और वो लास की हालत देखकर काफी डर जाता है जिन उसे कहता है कि तुम बोलो कि कास मुझे ये सब ना दिखे लड़का सेम वही रिपीट कर देता है इतना बोलते ही उस लड़के की आँखे गायब हो जाती है वो बहुत चिलाता है लेकिन जिन ने उसकी इच्छा पूरी कर दी थी अब जिन उस लास की स्किन उखाड कर अपने चेहरे पर लगा देता है और पूरी तरह इंसान जैसे दिखने लगता है इधर दूसरी तरफ अलेक्स उस पथर का इन्वेस्टिगेशन करते होए एक इतिहास के प्रोफेसर के पास जाती है अलेक्स की पूरी बात सुनकर प्रोफेसर उसे कहती है उसने एक किताब में कहानी पढ़ी थी जिसका नाम था गुप्थ आग کا प्थर प्रोफिसर आगे बताती है कि गुप्त आग से एक पत्थर बनाया गया था जिससे एक जिन को कैद किया गया एलक्स के कहानी सुनकर काफी डर जाती है इधर जिन अपने लिए कपड़े लेने जाता है वहाँ कैस काउंटर पर उसे एक लड़की दिखाई देती है वो उससे पूछता है कि तुम बहुत ही सुन्दर और जवान हो क्या तुम हमेशा ही ऐसा दिखना चाहती हो लड़की कहती है हाँ बिलकुल मैं हमेशा ऐसे ही दिखना चाहती हूँ जिन उसकी इच्छा पूरी कर देता है और वो लड़की वहाँ एक स्टैचू में तबदील हो जाती है इसके बाद जिन सीधा पुलिस टेशन जाता है वो वहाँ एक डिटेक्टिव से एलेक्स के घर एक आदमी की तरफ था जिन उससे पूछता है कि तुम उस आदमी को क्यों देख रहे हो डिटेक्टिव बताता है कि वो आदमी एक क्रिमिनल है वो हर बार खून करके पावर्स के दम पर जेल से छूट जाता है इसके बाद वो खुद ही जिन को अपनी इक्षा बता देता है वो कहता है कि मैं चाहता हूँ कि वो क्रिमिनल मेरे सामने किसी का खून कर दे ताकि मैं रंगे हाथ हो उसे पकड़ लूँ तब ही जिन उसकी एक्षा पूरी कर देता है और वो क्रिमिनल आदमी पुलिस की गन उठा कर दो पुलिस वालों को मार देता है डिटेक्टिव तु एक पर्षियन जादुगर ने जिन से अपने देश को बचाने के लिए बनाया था जिन लोगों की इक्षाएं पूरी करके उस पत्थर को ताकतवर बनाता है वो इस पत्थर को ताकतवर बना कर नर्क का दर्वाजा खोलना चाहता है जिन उस आदमी की तीन इक्षाएं पूरी करता है जिसे उसने आजाद किया हो क्योंकि उसके ऐसा करते ही नर्प का दरवाजा खोल जाता है लेकिन उसमें लिखा था कि जिन सिर्फ अपनी ताकते लोगों की इक्षाएं पूरी करने के लिए ही इस्तमाल कर सकता था एलेक्स किताब पढ़कर बहुत घबरा जाती है क्योंकि उसने ही जिन को आजाद किया था यहाँ जिन एलेक्स को धूर्टा हुआ निक के आफिस पहुंच जाता है लेकिन वहाँ का सिक्योर्टी गार्ड उसे अंदर आने से रोग देता है तब जिन उस सिक्योर्टी गार्ड से भी उसकी इक्षा पूसता है तब वो बोलता है कि मेरी यही इक्षा है कि तुम महां से चले जाओ अब जिन उसकी विश सुनकर जाने लगता है क्योंकि उसे गार्ड की इक्षा तो पूरी करनी ही थी लेकिन जब वो जाने रगता है तब security guard को चुल मस्ती है और वो जिन को कहता है कि अगर तुम्हें अंदर जाना है तो मुझे पार करना होगा और यही मेरी इच्छा है जिन उसकी ये भी इच्छा पूरी कर देता है और guard gate के सीसे के अंदर समा जाता है अब जिन वही डोर खोल कर guard को पार करके अंदर चला जाता है वो अंदर जाते ही निक से Alex का पता पूछता है लेकिन निक उसे कुछ नहीं बताता तब जिन एक pot को उठा कर निक को कहता है कि क्या तुम चाहते हो कि इस pot की कीमत सौगुना बढ़ जाए निक इस पर हामी भर देता है और वो pot तुरंथी सोने में तबदील हो जाता है निक ये देखकर काफी जादा हैरान हो जाता है लेकिन इसके बावजूद वो जिन के दुबारा पूछने पर भी Alex का पता नहीं बताता जिन फिर से उसकी कोई एक्षा पूछता है निक उसे बोलता है कि उसे 50 लाख रुपे चाहिए और Alex का पता बता देता है दूसरी तरफ हम निक की मॉम को देखते हैं जिसका प्लेन क्रैश हो जाता है और उसकी इंस्योरेंस के 50 लाख रुपे निक को मिलते हैं एक खास बात और भी है जब भी जिन अपनी पावर्स का इस्तिमाल करता था तब तब Alex को उसके बारे में पता चल जाता था क्योंकि इस दौरान उसे दौरे पड़ते थे और उसे बहुत दर्द भी होता था अब जिन Alex के घर पहुँच जाता है वो उसकी तीन इक्षाएं पूरी करके जल्द से जल्द नर्क का दर्वाजा खोलना चाहता था इसलिए ही उसने पहले दूसरों की इक्षाएं पूरी करके लाल पत्थर को ताकतवर बनाया और उसने जिसकी भी इक्षाएं पूरी की थी उन सभी की आत्मा पत्थर में कैत थी जिन एलेक्स को अपनी तीन इक्षाएं बताने के लिए कहता है लेकिन एलेक्स उसकी बात नहीं मानती तब जिन कहता है कि मैं तुम्हें एक ज़्यादा विश्मागने का मौका दूँगा एलेक्स गुस्से से कहती है कि तुम अपनी खोपड़ी ही उडा लो तब जिन एक गन से अपनी खोपड़ी उडा लेता है लेकिन उसे कुछ भी नहीं होता क्योंकि वो अमर था अब जिन फिर से उसकी तीन एक्षाएं पूसता है फिर एलेक्स अपनी एक्षा बोलती है वो कहती है कि मैं जानना चाहती हूँ कि तुम क्या हो अब जिन उसकी एक्षा पूरी करता है और अपनी दुनिया में ले जाता है जो कि किसी torture room से कम नहीं थी जिन बोलता है कि मैं किसी का कस्ट दर्द चीक हूँ इन शॉर्ट तुम मुझे किसी की निराशा भी कह सकती हो क्योंकि जब भी कोई निराश होता है तब वो सबसे ज़्यादा उसी चीज की चाह करता है जो उसे चाहिए इसके बाद एलेक्स के पीछे एक डरावना सा जीव बढ़ जाता है और वो वहां से भागती है जिन एलेक्स कहता है कि मैं तुम्हारी बहन के पास जा रहा हूँ तब डर कर एलेक्स उसे अपनी दूसरी इक्षा भी बता देती है वो कहती है कि मैं चाहती हूँ कि मैं तुरंती गर पहुँच जाऊающий जिन उसकी एक्षा पूरी कर देता है और एलेक्स अपने घर में आ जाती है वो घर में अपनी बेहन को पुकारती है लेकिन तब ही उसकी नजर एक नोट पर पड़ती है जिसमें उसकी बेहन ने लिखा थ कि वो मिस्टर विल की पार्टी में जा रही है एलेक्स तुरंथ ही मिस्टर विल की पार्टी के लिए निकलती है लेकिन जिन इससे पहले ही मिस्टर विल के पास मौजूद था अब बातों ही बातों में मिस्टर विल जिन से कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि इस पार्टी को लोग इतिहास में भी याद रखें तब जिन उसकी भी इक्षा पूरी कर देता है और पार्टी में मौजूद सभी लोग बुरी तरह मरने लगते हैं हर जगा मौत का तांडव हो जाता है फिर वो जिन एलेक्स के पास जाकर उसकी आखरी इक्षा पूसता है लेकिन वो उसे बिना कुछ पताए वहां से भाग जाती है जिन उसे बहुत डराता है लेकिन एलेक्स अभी भी मूँ नहीं खोलती जिन फिर प्राचीन मूर्तियों को जिन्दा करके बहुत लोगों को मरवाता है एलेक्स फिर भी नहीं तूटती अब जिन एलेक्स को एक पें जिन उसकी एक्षा पूरी कर देता है लेकिन तब ही वो तुबारा से पत्थर में कैद होने लगता है जिसमें से वो बहार आया था दरसल एलेक्स ने अपना दिमाग लगा कर समय को पीछे करवा दिया था यानि वो दिन दुबारा आ गया था जब मूर्ती तूटी थी मार्क वही क्रेन ओपरेटर था जिसके चलते ही बॉक्स नीचे गिरा था जिन दुबारा से उस पत्थर में कैद हो जाता है और उस दिन कोई भी एक्सिडेंट नहीं होता और यहीं पर मूवी का दी एंड हो जाता है अगर आपको यह स्टोरी पसंद आई है तो लाइक करें और कम करना ना भूलें